तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है CRIME TAK की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी CRIME TAK की फैमिली अच्छी होगी। आज प्रधानमंत्री का राष्ट्र के नाम संदेश चौथी बार, जो कुछ भी वो कहेंगे, जो कुछ उन्होंने कहा वो आपको सब पता है। 17 मई को लॉकडाउन ख़त्म हो रहा है। तमाम राज्य के चीफ मिनिस्टर के साथ मुलाकात हुई थी, सारे मुख्यमंत्रियों से कहा गया 15 मई तक अपने अपने सुझाव दें। हालांकि इस बार केंद्र ने राज्य सरकार पर रख दिया है कि स्टेट खुद डिसाइड करे कि लॉकडाउन को कैसे रखना है, कैसे आगे करना है। ग्रीन, ऑरेंज और जो रेड जोन है उसके बारे में भी वो डिसाइड करे, ताकि स्टेट ये शिकायत ना करे कि हम आर्थिक रूप से कमज़ोर हो रहे हैं, सेंटर के ऊपर ब्लेम गेम और स्टेट का एक दूसरे का। तो इसलिए स्टेट को बहुत सारी चीज़ें रियायत दी जा रही हैं। कुल मिला के कोरोना की तस्वीर अब भी वैसी ही है, लगभग 4000 के हिसाब से एवरेज केस बढ़ रहा है। पूरी दुनिया में करीब 42 लाख कोरोना के पॉजिटिव हो चुके हैं। लगभग 3 लाख के दरवाजे पर खड़ी है मौत की, जो वो पूरी मौत का जो डेटा है, और अब भी लोग जूझ रहे हैं। इकलौता सोशल डिस्टेंसिंग हथियार है जिसका सहारा लेकर कोरोना से लड़ाई चल रही है, और शायद ये तब तक रहेगा। इस कोरोना के ज़रिए हम लोगों को अपने जीने के ढंग को तब तक बनाए रखना पड़ेगा जब तक कि इसकी वैक्सीन नहीं आ जाती। कोरोना को लेके बाकी जो भी अपडेट या किसी दिन डिटेल में आपको पूरी कहानी फिर किसी दिन सुनाऊंगा। आज अपनी कहानी पर लौटते हैं। इसी CRIME TAK में मैंने आपको 2-3 अलग अलग तरह की कहानियाँ सुनाई थी। एक ऐसे शख्स की कहानी सुनाई थी जो अपने आप को भगवान मानता था और उसने एक आइलैंड पर जाकर AMERICA में ही अपने भक्तों को एक साथ जहर पिलाया था और पता नहीं कितने लोगों की मौत हो गई थी। ऐसे और भी बहुत से कहानियाँ थीं। आज रजनीश की कहानी थी। इसके अलावा ऐसे कई बाबाओं की भी कहानी थी, जिसमें अपने एक रॉक स्टार बाबा भी थे जो अभी पंजाब में बंद है जेल में। तो आज की जो कहानी है ये 60 के दशक में, बल्कि 70 के दशक में, 60-70 में AMERICA के सबसे खौफनाक क्रिमिनल की कहानी है। AMERICA का जो बॉलीवुड है, बल्कि hollywood, उसमें इससे ज़्यादा खौफनाक क्राइम कभी नहीं हुआ था। और उस वक्त पूरी दुनिया, बल्कि AMERICA और बॉलीवुड सब थर-थर कांपते थे। एक शख्स था जिसके दिमाग में ये था कि ये दुनिया में एक रेस वॉर होगा, गोरों और कालों के बीच में लड़ाई होगी और उस लड़ाई में जब सारे लोग मारे जाएंगे और उसके अपने जो मानने वाले और वो जो भक्त हैं वो किसी गुफा में छुपे रहेंगे और जब ये जंग ख़त्म होगी सब लोग मर जाएंगे, तब ये लोग गुफा से बाहर आएंगे और बाकी बची दुनिया पर फिर इनका राज होगा। ये एक सोच थी और इस सोच को जन्म देने वाला था charles manson.
charles manson, जिसकी लगभग 83 साल की उम्र में मौत हुई और इन 83 इयर्स में से कहते हैं कि आधे से ज़्यादा वक्त उसने जेल में या फिर सुधार गृह में काटे। दुनिया में बहुत सारे क्राइम हुए, बहुत तरह के क्रिमिनल हुए। charles manson के बारे में एक लाइन मशहूर है, वो ये है कि वो सिर्फ और सिर्फ हैरान करने के लिए दुनिया को क्राइम करता था या कत्ल करता था या करवाता था। और उसकी ख्वाहिश यही थी कि वो एक रॉक स्टार बने, एक अच्छा म्यूज़िक में भी उसका नाम हो, लेकिन साथ साथ वो अपना एक दूसरे तरीके की ज़िंदगी भी चाहता था और चाहता था कि लोग उसको एक तरह से भगवान माने, वो भक्त बने। और पहली बार ऐसा था जब उसने बाकायदा एक manson family बनाया और इस manson family में AMERICA के तमाम नौजवान लड़के और लड़कियां जो टीनेजर थे और जिनकी उम्र 20 साल से नीचे थी, जो अपने घरों से बाकी चीज़ों से उकताए हुए परेशान, उनको आसरा मिला charles manson की manson family ज्वाइन करने के बाद, जहाँ पे हर चीज़ की छूट थी, ड्रग्स था, ओपन सेक्स था, और इन्हीं चीज़ों को उसने आगे करके लड़कियों को इस फैमिली का मेंबर बनाया और उन लड़कियों के ज़रिए बाकी जो नौजवान और दूसरे लोग थे उनको आकर्षित किया और अपनी इस फैमिली की तरफ लेकर आया। ये तमाम वो लड़के लड़कियां टीनेजर थे जो कुछ नया करना चाहते थे, कुछ नया चाहते थे, और manson ने उनका ब्रेन वॉश किया था। charles manson की अपनी पूरी ज़िंदगी जो है, किस तरीके से एक hollywood की एक्ट्रेस का MURDER किया, राइटर का, हेयर स्टाइलिश का, इसके अलावा AMERICA के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन जिनका अपना एक तरह से बहुत बड़ा शोरूम था उनका, उनकी वाइफ का, और ये सब क्यों किया, इसके पीछे भी एक मकसद था। तो कहानी है charles manson की, जो सिंसिनाटी AMERICA में, वहाँ एक बहुत ही कम उम्र की लड़की ने एक बच्चे को जन्म दिया। शादी हुई नहीं थी। ये बच्चा था charles manson. कुछ दिनों तक उसने अपने पास रखा, फिर उसे पता चला कि एक औरत है जिसको कोई औलाद नहीं है, वो बच्चा हो नहीं रहा है। उसने उस औरत को इसे बेच दिया। charles manson अब उस औरत के पास था जिसने उसे ख़रीदा, अपने बच्चे की तरह पालना शुरू किया। लेकिन कुछ वक्त के बाद charles manson के चाचा को पता चला कि उसे बेच दिया गया। वो ढूंढता ढूंढता उस औरत तक पहुंचता है और charles manson को वापस अपने पास ले आता है। बचपन का ही माहौल जिस तरीके का था, उसने manson की ज़िंदगी एक तरह से बदल के रख दी थी और बचपन से ही उसके दिमाग में क्राइम और क्रिमिनल यही सारी चीज़ें चल रही थी।
जब 12 साल का manson हुआ उसी वक्त उसने चोरियां की, हथियार चुराए, पैसे चुराए, पकड़ा गया, रिहेबिलिटेशन सेंटर में भेजा गया, फिर बाहर आया, फिर उसने क्राइम किया, फिर पकड़ा गया, फिर उसे भेजा गया जेल। धीरे धीरे करके क्राइम करता रहा, पकड़ाता रहा और जेल जाता रहा। 13 साल जब उसकी उम्र थी तब उसने पहली बार हथियार चुराया था और इसके लिए उसे पहली बार थोड़ी बड़ी सज़ा हुई। इसके बाद वो छोटे मोटे क्राइम, ड्रग्स और ये सारी चीज़ें करता रहा, जेल जाता रहा, आता रहा। 1967 में एक लंबा वक्त जेल में काटने के बाद जब ये बाहर आया और उसी जेल में रहने के दौरान एक चीज़ हुआ, इसने जेल के अंदर गिटार बजाना सीखा। संगीत का शौक़ था और गिटार बजाते बजाते उसे लगा कि hollywood के जितने बड़े बड़े म्यूजिशियन हैं शायद वो उनसे बेहतर गिटार बजा सकता है, उनसे बेहतर उसके एल्बम आ सकते हैं और वो राज कर सकता है। तो जब 1967 में जेल से बाहर आया तो पहली बार इसने अपना एक परिवार बनाने का फैसला किया जिसमें अपनी सोच के लोगों को रखने के लिए, और जिसमें ज़्यादातर जो नौजवान थे हिप्पी, इन सबको, हिप्पियों को इकट्ठा किया और धीरे धीरे उन तक ये पहुंचना शुरू हुआ। गिटार इसने सीख रखा था, गिटार के ज़रिए इसने संगीत की दुनिया में भी कदम रखने का फैसला किया और दूसरी तरफ ड्रग्स का भी आदी था। तो ये सारी चीज़ें होती रहीं और धीरे धीरे फिर इसने एक म्यूज़िक डायरेक्टर hollywood के, उनके साथ दोस्ती की और वो भी इसकी बातों में आ गए, उसका ब्रेन वॉश किया। उसके बाद इसका बाकायदा एक एल्बम निकला, वो एल्बम भी इसके अपने परिवार, manson परिवार में खूब चला बटा और इसकी सोच वैसी ही थी। तो ये सारी चीज़ें होती रही। उसके बाद कुछ वक्त ऐसा आया कि जब इसे लगा कि इसको फिल्मों में भी काम करना चाहिए और फिल्म में अपने इसने जो परिवार के लोग हैं उनसे कहा, hollywood के और बड़े बड़े जो सेलिब्रिटी थे, बड़े बड़े घराने के लोग, उनके साथ charles manson और उसके परिवार के लोगों की अच्छी खासी जान पहचान पहुंच थी, तो उन तक भी पहुंचा, लेकिन बात बनी नहीं। एक दो म्यूज़िक डायरेक्टर और थे जिनके ज़रिए अपना एल्बम निकालना चाहता था, जो बड़े थे उस वक्त नामी, उन्होंने मना कर दिया। इसी दौरान में अचानक charles manson को ये बात इतनी बुरी लगी कि अब उसने अपने manson परिवार के लोगों को, एक तरह का ये पूरा cult था इसका अपना जो नया धर्म चलाना, ये दिमाग में डालना शुरू किया कि बहुत जल्द इस दुनिया में गोरों और कालों के बीच में लड़ाई होगी, एक जंग होगी और उस जंग में ज़्यादातर दोनों मारे जाएंगे। और जब ये जंग शुरू हो, और उसने ये भी कहा कि ये जो जंग शुरू होगी ये अमेरिकन अफ्रीकन की तरफ से शुरू होगी और कोई बड़ी चीज़ होगी, कोई बड़ा क्राइम होगा जिसके बाद ये जंग, और जिस जंग में पूरी दुनिया लपेटे में आ जाएगी। तो उसने कहा कि तुम अपने जो हम manson family के लोग हैं, जब ये जंग शुरू हो तो ये किसी गुफा में या कहीं ऐसी जगह जहाँ पे पहुँच ना सके कोई, तुम सब वहाँ छुप जाना, और जब जंग ख़त्म हो जाए, जब सब मर जाए, तब तुम सब बाहर आना। उसके बाद हम लोगों की ये दुनिया होगी, हम लोग इस पर राज करेंगे। ये बात चलती रही, लोगों को समझाता रहा, लेकिन इत्तेफाक से कोई ऐसी चीज़ हुई नहीं जिससे इसकी बात साबित हो सकती है सच। इसी को लेके अब charles manson परेशान रहने लगा, क्योंकि उसने अपने भक्तों को बता रखा था कि आप अमेरिकन अफ्रीकन कोई होगा जिसकी वजह से क्राइम होगा, क्राइम के बाद जंग होगी, जंग में लोग मारे जाएंगे, उसके बाद फिर हम लोग आएंगे। तो इन चीज़ों के पीछे उसने यकीन दिलाने की कोशिश की, पर ऐसा कुछ हो नहीं रहा था। कहते हैं कि इसी के बाद फिर उसे ये एहसास हुआ कि अगर ऐसा नहीं होता है तो उसके भक्त का भरोसा उसके ऊपर से उठ जाएगा। और यहीं से इसके बाद उसने एक ऐसी साजिश रची जिसको याद करके आज भी AMERICA और AMERICA की जो पूरी hollywood की इंडस्ट्री है, ये सारे कांप उठते हैं। इसने कहा कि कुछ ऐसा किया जाए जो बड़ा हो, जिसकी पब्लिसिटी ज़्यादा हो, और इसी को करने के लिए, चूँकि इसके गैंग में ज़्यादातर जो फैमिली में थे वो लड़कियां थीं और उन पर बहुत भरोसा करता था, इसने अपनी लड़कियों की एक टीम तैयार की और उन्हें भेजा उस वक्त की एक hollywood की एक्ट्रेस, हीरोइन, जानी मानी हीरोइन sharon tate नाम था। और sharon tate पत्नी थी रोमन पोलांस्की की। रोमन पोलांस्की एक डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, hollywood का बड़ा नाम, तो उनकी पत्नी थी। sharon tate ने कई फिल्मों में काम किया, रोमन पोलांस्की के साथ भी किया था, और वहीं दोनों के बीच दोस्ती हुई, प्यार हुआ, फिर दोनों ने शादी कर ली। sharon tate की उम्र तब सिर्फ 26 साल थी। 8-9 अगस्त 1969 की बात है, रात की। sharon tate अपने घर में थी, 8.5 महीने की प्रेग्नेंट। रोमन पोलांस्की उस वक्त लंदन में थे, अपनी एक फिल्म के प्रोजेक्ट के सिलसिले में बात करने के लिए गए हुए थे। तो वो वहाँ पे और ये अपने घर पर sharon tate. शाम को जब उस दिन लौटना था रोमन पोलांस्की को, लेकिन किसी वजह से वो लंदन से AMERICA लौट नहीं पाए। फ़ोन पे बात हुई, अमीर ख़ानदान, पैसे वाले, बड़े सेलिब्रिटी दोनों।
तो शाम को जब पोलांस्की को लौटना नहीं हुआ और 8.5 महीने की प्रेग्नेंट sharon tate, इसने अपने घर पर एक राइटर हैं hollywood के ही, उनको बुलाया, उनकी गर्लफ्रेंड को बुलाया, एक hollywood की बहुत ही बड़ी हेयर स्टाइलिस्ट उनको बुलाया और उसके बॉयफ्रेंड को। ये 4 लोग थे। 4 लोग करीब 8:30 बजे sharon tate के घर पहुंचते हैं। डिनर रखा गया था, ड्रिंक था, ये सब कुछ चल रहा था। एक 18 साल का लड़का भी गलती से उस घर में उस दिन पहुंच जाता क्योंकि वो किसी सफाई और बाकी चीज़ों के सिलसिले में घर आया था। रात को manson के कहने पे 4 लोग, जिनमें से 3 लड़कियां थीं, एक घर पे पहुंचती हैं। घर जो है एक पहाड़ी के पास था। इन्हें ये डाउट था कि गेट के ऊपर शायद बिजली के तार वार लगे हुए हों, करंट ना लग जाए। तो पहले एक खंबे पे चढ़कर लाइट काटती हैं, उसके बाद दीवार फांद के घर के अंदर दाखिल होते हैं, गेट खोला जाता है, फिर चारों अंदर जाते हैं। रात करीब 12 बजे के आसपास का वक्त हो चुका था। अब 8 से 9 अगस्त में तारीख बदलने वाला था। अंदर जाने के बाद charles manson ने साफ कहा था कि उस घर में घुसने के बाद वो क्रूरता दिखाना, वो तुम जुल्म ढाना कि कोई देख के भी कांप उठे, ताकि लोग जब इसको सुने, पढ़ें, देखें तो वो दहल जाए। यही ये लोग करते हैं। अंदर घुसने के बाद जो पहले टकराता है, पिस्टल और चाकू लेकर गोली मारते हैं, चाकू मारते हैं। 18 साल का वो लड़का इत्तफाक से उस वक्त घर से निकलने वाला था, वो भी टकरा जाता है, उसे भी मार देते हैं। हेयर स्टाइलिश राइटर जो लेखक hollywood की फिल्मों का, वो, उसकी गर्लफ्रेंड, हेयर स्टाइलिश का बॉयफ्रेंड, और आखिर में अब बचती है sharon tate, 8.5 महीने की प्रेग्नेंट। वो हाथ जोड़ती है, गिड़गिड़ाती है, कहती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, 8.5 महीने का बच्चा है मेरे पेट में, मुझे छोड़ दो, रहम करो। पर वो सामने लड़कियां हैं, फिर भी रहम नहीं करती, उसी पेट में चाकू मारती हैं अनगिनत। मारने के बाद जब तक वो तड़प के मर नहीं जाती, वो लोग वहीं रहती हैं। जब चारों मर जाते हैं तो sharon tate का खून उठाती हैं वो, और वो खून लेके बाहर आती हैं और दरवाजे पर लिखती हैं PIGS, pigs. इन जो manson family की एक सोच थी charles इसकी, कि जो लोग इसे नहीं माने या इसकी सोच को नहीं मानते हैं वो सब सुअर हैं, पिग हैं और वो दुश्मन है। तो इसीलिए उस दरवाजे के बाहर PIGS खून से sharon tate के लिखकर कातिल उस घर से निकल जाते हैं। रात को खबर ये फैलती है किसी पड़ोसी के ज़रिए, उसका सुबह होते होते पूरे hollywood में हड़कंप मच जाता है। एक जानी मानी एक्ट्रेस, एक मशहूर डायरेक्टर प्रोड्यूसर की बीवी, hollywood के एक हेयर स्टाइलिश, एक बेहतरीन राइटर, इन सब का कत्ल एक ही छत के नीचे हुआ था।
hollywood ने ऐसा क्राइम इससे पहले कभी नहीं देखा था। पूरी मीडिया सब कुछ उस ज़माने में 69 में, उस दिन 9 अगस्त की शाम तक लगभग इसी खबर पे, और किसी को यकीन नहीं हो रहा था। इधर ये लोग अभी शोक मना रहे थे इन सारी चीज़ों को, इस खबर को लेकर, कि तभी ये चारों अब एक और इनके साथ जुड़ जाता है। और 9 अगस्त की रात को, मतलब 24 घंटे के अंदर अंदर ये लोग पहुंचते हैं एक और जगह पे। और इस बार एक बड़े बिजनेसमैन जिनका अपना बहुत बड़ा शोरूम, लीनो और उसकी वाइफ रोजी मैरी, वहाँ जाते हैं। इन दोनों को भी सेम उसी तरीके से चाकुओं से गोद गोद कर कत्ल करते हैं और कत्ल करने के बाद फिर इनका खून लेते हैं और उस खून से फिर उसके दरवाजे के ऊपर वही PIGS लिख कर जाते हैं, सेम मार्क। अभी एक hollywood की हीरोइन और इन तमाम चार कत्ल से वहाँ के शहर के लोग और AMERICA भी संभला भी नहीं था कि अगले दिन की सुबह ये दूसरी खबर आती है, एक बड़ा बिजनेसमैन अपनी वाइफ के साथ सेम तरीके से और PIGS। Police इसके बाद कातिल को ढूंढती है। 7 कत्ल 2 रात में हो चुके थे, लेकिन कातिल का कोई सुराग नहीं मिलता। 6 महीने बीत जाते हैं। 6 महीने के बाद इनमें से 2 लड़कियां कुछ पकड़ाती हैं और ये भी किसी मारपीट सड़क के ऊपर पूछताछ होती है। तो पूछताछ के दौरान कुछ ऐसी बातें पता चलती हैं जिससे कत्ल का तार जो है सीधे जुड़ना शुरू हो जाता है इन चारों के, इन लड़कियों के sharon tate से और उस बिजनेसमैन से। इसके बाद 6 महीने बाद जब गहरी पूछताछ फिर होती है तो उनमें से एक गवाह बन जाती है और वो कहती है कि हाँ, sharon tate और उसके घर में जो 4 कत्ल हुआ या जो बिजनेसमैन का कत्ल हुआ वो हम लोगों ने किया था, लेकिन ये कत्ल करने के लिए हमें charles manson ने कहा था। charles manson ने क्यों कहा था? अब पुलिस को जब ये सारी कहानी पता चली तब पहली बार charles manson के पास पुलिस पहुंचती है, उसे गिरफ्तार करती है। 7 कत्ल का इल्ज़ाम था उसके ऊपर और वजह ये एक थी कि एक उनमें से जो खुद कातिल थी वो गवाह बन गई थी और उसने फिर पूरी कहानी जो बताई थी वो यही थी कि charles manson लगातार ये कह रहा था कि इस दुनिया में रेस वॉर होगी, गोरे और काले लड़ेंगे, दुनिया ख़त्म हो जाएगी। और दुनिया ख़त्म ना हो भी हो तो भी कम से कम AMERICA की हालत ख़राब हो जाएगी और उसके बाद जो manson family के लोग हैं वो छुपे रहेंगे। उसके बाद जब ये सारे लोग मर जाएंगे, manson family के लोग बाहर आएंगे और फिर वो अपने AMERICA के ऊपर राज करेंगे और उन्हीं की सोच, उन्हीं का धर्म, उन्हीं की सारी चीज़ें चलेंगी। और इसके लिए अमेरिकन अफ्रीकन्स की तरफ से कहीं से जंग शुरू होगी, पर वो शुरू हो नहीं रही थी। तब charles manson ने फिर प्लान बनाया। उसने कहा कि किसी ऐसे सेलिब्रिटी बड़े शख्स का कत्ल किया जाए बेरहमी से, जिससे हड़कंप मच जाए, मीडिया में खबरें आए, पब्लिसिटी हो।
और शक जो है वो कालों पे जाए। चूँकि sharon tate, उसके घर में चारों गोरे थे, जो बिजनेसमैन उसकी वाइफ रोजमेरी अलीनो, ये भी गोरे थे। तो इन 7 कत्ल के बाद इस कत्ल का इल्ज़ाम किसी काले पे डालना था और उस काले पे डालने के बाद फिर काले और गोरे को एक रंग देना था। जैसे हम लोग इन सब चीज़ों को जानते हैं, बहुत सारे ऐसे मसले होते हैं जिसमें राजनीति में भी कई चीज़ें होती हैं जिसमें धर्म का नाम अपने देश में भी हिंदू मुस्लिम कर दिया जाता है, ज़ात से लड़ा दिया जाता है। तो ये सेम सोच उस वक्त वहाँ charles manson की थी। लेकिन इत्तेफाक से पहला कदम तो उसने ठीक किया, दूसरा कदम की जो गोरे और काले हैं वो इसको रंग नहीं दे पाया और इसी वजह से वो चीज़ नहीं हो पाई जिसके लिए उसने 7 बेकसूर लोगों को मार डाला। लगातार गिरफ्तारी के बाद charles manson इससे इनकार करता रहा, लेकिन एक गवाह बन गई थी। मुकदमा चला, उसके बाद न्यूयॉर्क की अदालत में मुकदमा चला। अदालत ने उस गवाह के बयान के आधार पर उन 4 में से 3 और एक charles manson, चूंकि एक गवाह बन गई थी उसे माफ़ कर दिया गया, इन 4 लोगों को सजाए मौत सुनाई। लेकिन न्यूयॉर्क के कानून में उस वक्त किसी को मौत की सज़ा नहीं दी जा सकती थी। तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट ने फिर इनकी मौत की सज़ा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया। तब से वो न्यूयॉर्क की ही जेल में रहा। इस दौरान में जेल में रहने के दौरान <coughs> एक 26 साल की लड़की जो charles manson से जेल में लगातार मुलाकात करने जाती थी, वो अचानक एक दिन एक खबर देती है और उससे फिर सुर्खियां बन जाती है खबर। वो खबर ये देती है कि वो charles manson से शादी करने जा रही है। ये 26 साल की और charles manson की उम्र उस वक्त लगभग 80 साल की हो गई थी। बात है 2014 की। कोर्ट पहुंचती है, न्यूयॉर्क कोर्ट उसे शादी का लाइसेंस भी दे देती है। वहाँ पे आपको जेल में अगर कोई बंद है तो उसके लिए लाइसेंस चाहिए होता है और उस लाइसेंस में 90 दिन की मियाद होती है कि आप 90 दिन के अंदर अंदर जाकर शादी कर सकते हैं। तो वो लाइसेंस उसने जेल अथॉरिटी को सौंपा। जेल अथॉरिटी ने भी कहा कि ये कोर्ट का आदेश है, पूरा जेल स्टाफ इस शादी में शामिल होगा। उस लड़की ने ये कहा, जिसका नाम था एलन बर्टन, कि ये शादी जो है ये उस मुलाकात रूम में करेंगे जहां वो अक्सर 4 साल से मिलने आती थी। अब सबकी नज़र ये थी कि लगभग 80 साल या 89 साल की उम्र हो गई थी charles manson की, और 26 साल की लड़की एलन बर्टन से वो शादी करने जा रहा था। कोर्ट ने परमिशन दे दी। धीरे धीरे नज़दीक आता जाता है वक्त, 90 दिन, लेकिन लाइसेंस की मियाद ख़त्म हो जाती है, दोनों की शादी नहीं होती है।
अब लोग हैरान कि ऐसा क्यों हुआ, शादी क्यों नहीं हुई। charles manson से पूछा जाता है, तब वो बताता है कि एक्चुअली मुझे चूँकि उम्र कैद है और उम्र कैद तब तक है जब तक कि वो ज़िंदा है, उसको बाहर नहीं आ सकती। और कोर्ट ने एक और भी कहा था कि इस उम्र कैद में अगर उसको पैरोल मिलना है तो पेरोल भी 2027 से पहले नहीं मिल सकता। मतलब अभी 2020 चल रहा, 7 साल और उसकी उम्र 80 के आसपास हो गई थी। तो उसने कहा कि अब मेरी उम्र इतनी हो गई है, पेरोल मिलने में 27 साल है, 2027 में है, तब तक मैं 90 के आसपास पहुंच जाऊंगा, तो ये मुझसे शादी क्यों करना चाहती है। charles manson ने कहा कि फिर मुझे लगा कि चूँकि उसके पास अच्छी खासी प्रॉपर्टी भी थी और उस लड़की का एक बॉयफ्रेंड भी था, तो उसने कहा कि ये मुझसे शादी करने के बाद मेरी प्रॉपर्टी उसको रिजॉर्ट के तौर पे इस्तेमाल करेगी और ऐश करेगी, और इसीलिए मैंने अभी शादी नहीं की ताकि बाद में देखेंगे। दूसरा, charles manson को एक हमेशा से ये था कि वो कभी मर नहीं सकता क्योंकि वो अपने आप को भगवान मानता था। तो उसका ये था कि जब मैं मरूंगा ही नहीं तो अभी शादी करके क्या करूं इससे, जब मैं बाहर आऊँगा तब शादी कर लूँगा। लेकिन उस लड़की से पूछा गया जब एलन बट से कि तुम एक ऐसे शातिर क्रिमिनल जिसके ऊपर 7 कत्ल का इल्ज़ाम है, 80 साल के आसपास की उम्र है, तुम उससे शादी क्यों करना चाहती हो? तो उसने कहा कि मैं असल में इसके केस को रीओपन कराना चाहती हूँ और मुझे लगता है कि रीओपन करने के बाद सज़ा कम हो सकती है, लेकिन केस को दोबारा शुरू करवाने के लिए कुछ ज़रूरी कागजात की ज़रूरत है और AMERICA के कानून के हिसाब से जो बहुत सारे ऐसे कागजात हैं वो सिर्फ और सिर्फ विक्टिम के रिश्तेदार, करीबी फैमिली मेम्बर को ही दिया जा सकता है। और एलन बट चूँकि उस वक्त उसकी कोई शादी नहीं हुई, सिर्फ एक दोस्त है, तो वो करीबी रिश्तेदार और सगे संबंधी में नहीं आती है, इसलिए वो कागजात उसको कोर्ट से नहीं मिल सकते। तो उन कागजात को हासिल करने के लिए वो सिर्फ charles manson से शादी करना चाहती थी, ये उसके बयान थे। लेकिन खैर शादी हुई नहीं, और शादी ना होने के बाद धीरे धीरे वक्त बीतता है, लगता है कि अब charles manson 2027 आएगा, फिर बाहर आएगा, फिर कुछ होगा। लेकिन फिर 19 नवंबर 2017 को जेल के अंदर ही charles manson की मौत हो जाती है, जिसे वो अब तक मान के चल रहा था कि ज़िंदगी में कभी उसकी मौत नहीं हो सकती है और वो भगवान है, वो मरेगा नहीं। उस charles manson की मौत उसी न्यूयॉर्क जेल के अंदर 19 नवंबर 2017 यानी 3 साल पहले करीब 83 साल की उम्र में हो जाती है। और इसके साथ ही AMERICA के एक सबसे खौफनाक और खूंखार क्रिमिनल की पूरी जो एक जर्नी थी वो अपने अंत तक पहुंचती। लेकिन आज भी इस कहानी को याद करके hollywood अगर लोग में इसका जिक्र होता है और इस पर एक बाकायदा शायद फिल्म भी बन चुकी है, once upon a time in Hollywood, इसी charles manson की और ख़ासतौर पर sharon tate की इस MURDER के ऊपर उसको बैकड्रॉप पर रखते हुए ये फिल्म बनी है hollywood की। तो अगर आपको मौका मिले तो आप ज़रूर देखें। तो ये थी कहानी AMERICA के सबसे 60 के दशक के खूंखार अपराधी की, जो अपने आप को भगवान भी मानता था, म्यूज़िक लवर भी था, अपने आप को रॉक स्टार भी मानता था, एक्टिंग भी करना चाहता था और साथ में इस दुनिया के ख़त्म होने के बाद अपने फैमिली के लोगों का राज भी चाहता था। लेकिन इनमें से कुछ भी नहीं हुआ और आधे से ज़्यादा 83 साल में से करीब 40 साल उसकी ज़िंदगी जेल या सुधार गृह में ही गुजरी। तो ये थी कहानी charles manson की। अब बहुत सारे लोगों की <coughs> कुछ फरमाइश है, कुछ मेल है, तो हमेशा की तरह आपको सुनाता हूँ। एक तो पहले CRIME Tak <coughs> जो फैमिली है उनके मेंबर्स की जन्मदिन बर्थडे है, इसमें ओ एंड्रीला घोष हैं, आज उनका बर्थडे है, तो एंड्रीला जी आपको बहुत बहुत जन्मदिन की बधाई। आज जेंशी हैं और हिमांशु पटेल ने भेजा है, आज जेंशी का बर्थडे है, तो जेंशी हैप्पी बर्थडे। प्रिया है, इनका भी बर्थडे है आज, तो हैप्पी बर्थडे प्रिया। सुजीत कुमार मंडल ने भेजा था, सुरजील कुमार मंडल। <coughs> बसर खान, इनका कल बर्थडे था, तो बिलेटेड हैप्पी बर्थडे मदर साहब। अनीता जी हैं, इनका बर्थडे भी कल था, प्रशांत वर्मा ने भेजा, तो अनीता जी बहुत बहुत जन्मदिन की बधाई। इसके अलावा राधा किशन है और अरविंद सेठी ने भेजा है, 91 साल के हो चुके हैं, 9 साल सिर्फ और बाकी है सेंचुरी में। तो हम सबकी यही दुआ है कि राधा किशन जी आप सेंचुरी मारें, और जब सेंचुरी मारें तो हम लोगों को ज़रूर याद कीजिएगा। मौका मिला तो बिल्कुल हम लोग आएंगे आपको विश करने के लिए, तो ऊपर वाला हमेशा आपको अच्छा रखे। इसके अलावा ममता पुजारी और प्रशांत पुजारी, इनकी पहली मैरिज एनिवर्सरी है, काशी पुजारी ने भेजा है, तो बहुत बहुत बधाई आप दोनों को। बासु और रंजीता की भी मैरिज एनिवर्सरी है, तो रविंद्र साहू ने भेजा है, बासु और रंजीता साहू का, तो आप दोनों को ही बधाई। वर्षा और मयूर, इनकी मैरिज एनिवर्सरी कल थी, belated happy marriage anniversary. Imran Khan Midas, इनकी भी मैरिज एनिवर्सरी बहुत बहुत मुबारक हो। संजीव कोहली, इनकी सिल्वर जुबली मारी इन्होंने, 25 साल हो गए शादी के, तो संजीव कोहली साहब बहुत बहुत मुबारक हो आपको। बंसीधर द्विवेदी और उर्मिला द्विवेदी 50वीं, तो गोल्डन जुबली इन दोनों की, और डॉली पांडे ने भेजा है, तो आप दोनों को बहुत बहुत ये 50वीं सालगिरह शादी की बहुत बहुत मुबारकबाद। इसके अलावा अशोक नवादा से हैं, इनको भी इनकी मैरिज एनिवर्सरी, तो अशोक जी बहुत बहुत बधाई आपको। वीरेंद्र शर्मा और सोनी, आप दोनों को भी मैरिज एनिवर्सरी की बहुत बहुत बधाई। इसके अलावा ममता और प्रशांत के पुजारी जी ने भेजा है, इनकी 10 मई को मैरिज एनिवर्सरी थी, तो आप दोनों को बहुत बहुत बधाई। और एक ख़ास crime tak फैमिली के एक मेंबर हैं, इनका बड़ा अच्छा लगा मुझे मेल पढ़कर, राम अवतार तिवारी जी, RA Tiwari ji, इन्होंने लिखा कि इनकी ये जो साल है 2020, बहुत सारे लोग कह रहे हैं इस 2020 में सब कुछ उथल पुथल हो रहा है, लेकिन ज़िंदगी हमेशा एक तरह से नहीं होती, कुछ लोगों के लिए अच्छा भी होता है। तो राम अवतार तिवारी जी के लिए 2020 कई मानों में थोड़ा माइलस्टोन लेकर आया। एक तो ये इनकी 2020 में 3 सिल्वर जुबली ओकेज़न आ रहे हैं। पहली इनकी शादी के 25 साल 2020 में, दूसरी जब इन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंट कंप्लीट किया CA का पूरा, उसके 25 साल पूरे हो रहे हैं, और तीसरी कंपनी सेक्रेटरीशिप यानी CS का जो इनका प्रोफेशन था उसके भी 25 साल। तो 3-3 सिल्वर जुबली राम अवतार तिवारी जी, पूरी crime tak फैमिली की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई। जो आज की कहानी थी charles manson, ये ज्योत्सना कुमार ने भेजी थी, और thank you Jyotsna आपका इस के लिए, और उम्मीद है कि आप इस कहानी को सुनी होंगे। अशोक कुमार धुर्वे, दीपक सागर, ये यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि दीपक ने कि मैं जैसे ही IAS बनता हूं तो एक दिन IAS बनने के बाद आपके पास आऊँगा और लाइव आपके साथ बैठकर अपनी पसंद की कहानी सुनूंगा। तो मेरी दुआ है दीपक कि आप IAS अफसर बने, अच्छे रैंक लाएं, और जिस दिन ऐसा होगा आप बिल्कुल मुझे बताइएगा, फटाफट आपको साथ बैठेंगे, पूरी crime tak फैमिली जो है वो सुनेगी, मेरी नहीं उस दिन आपकी कहानी सुनाएंगे। कमल किशोर अट्टल हैं, इसके अलावा मंजीत सिंह हैं, ये सुमेध सिंह सैनी पंजाब के एक्स DGP हैं, उनकी कहानी सुनना चाहते हैं जिनके ऊपर कुछ MURDER के और बाकी चार्जेस थे, तो उसका लेटेस्ट अपडेट क्या है। मैं मंजीत सिंह एक बार अपडेट करके आपको ज़रूर इसकी कहानी सुनाने की कोशिश करूंगा। मोहम्मद हुसैन शेख हैं, ये YS Rajshekhar Reddy Andhra के चीफ मिनिस्टर जो चॉपर क्रैश में डेथ हो गई थी, उनकी कहानी सुनना चाहते हैं, मैं ज़रूर सुनाता हूँ। चेतन कुमार हैं, ये कहानी सुनते हैं और इनके दादा 76 साल के हैं, वो भी कहानी सुनते हैं और बड़े खुश होते हैं। तो चेतन जी दादा को प्रणाम कहिएगा और कहिएगा कि बस इसी तरह अपने आशीर्वाद दुआएं देते रहें। अभय यादव काशी से हैं, बलजिंदर दीप हैं, अहमद शाहबाज हैं, मयूर नायक हैं, युवराज थ्रू हैं नेपाल से, सुनील सचदेव हैं, रोज़ी हैं, इन्होंने मेल लिखा, बहुत तारीफ़ लिखी है, thank you रोज़ी। राहुल कुमार हैं, इन्होंने कुछ स्टोरी आइडिया भेजे हैं, मैं उसको ज़रूर जल्दी सुनाता हूँ आपको। सुधीर यादव हैं, डॉक्टर साक्षी हैं, इन्होंने कुछ गंभीर बातें लिखी हैं मेल पे, किस तरीके से सोशल मीडिया पे कुछ नौजवान आजकल क्या कर रहे हैं, तो मैं डॉक्टर साक्षी जी इस पर ज़रूर आपसे बात करूँगा डिटेल में।
सरीन नायर है, और सरीन नायर साहब लिखते हैं कि सर आपके बाल इतने काले क्यों और स्टाइलिश क्यों, मुझे तो आज तक समझ में नहीं आया, मैं तो सबसे लापरवाह इंसान हूँ, तो स्टाइल के बारे में तो सोच ही नहीं सकता हूँ, लेकिन thank you. Arjun Singh हैं, ये डीएसपी देवेंद्र की कहानी सुनना चाहते हैं और मैं शायद सुना चुका हूँ डिटेल में, तो आपको CRIME TAK कहानी के एपिसोड में मिल जाएगा अर्जुन जी, एक बार देख लीजिएगा। रितु दाधीच हैं, बॉयज़ लॉकर की कहानी से अपसेट थी कि क्या हो रहा है, बिल्कुल हम सभी भी इस मामले में थोड़े अपसेट थे। Ankit Manas Salman Khan hit and run case सुनना चाहते हैं और इत्तेफाक से मैं ये भी सुना चुका हूँ, तो आप एक बार अगर CRIME TAK कहानी लिस्ट में जाएंगे अंकित तो आपको मिल जाएगी वो कहानी। इसके अलावा रचना शर्मा हैं, ये एनी फ्रैंक की कहानी सुनना चाहती हैं, सेकेंड वर्ल्ड वॉर से जुड़ा हुई ये कहानी है, तो मैं ज़रूर जल्दी सुनाता हूँ रचना जी आपको। इसके अलावा रवि वर्मा है सोनीपत से, इन्होंने सिर्फ मेल में इतना कहा कि आप मुझे हेलो बोल दीजिए, तो रवि वर्मा हेलो, अच्छे रहिए आप। तो फिलहाल इतना ही आज, कल रात फिर आपसे मुलाकात होगी किसी नई कहानी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.